Hello friends, Dhanashri Cake's Hindi में आप सबका स्वागत है। आज हम बहुत अच्छा सिंपल ऐसा इजी केक बनाने जा रहे हैं। ये Valentine's Special Cake है, तो एनिवर्सरी के लिए भी बना सकते हो। चलो तो शुरुआत करते हैं। तो यहाँ मैंने गुडरिच प्रीमिक्स यूज करके ये एक किलो का केक स्पॉन्ज बना के लिया है। ये हाफ के जी का भी बना सकते हो सेम डिजाइन में। तो ये स्पॉन्ज के मैं तीन लेयर बना रही हूँ। तो देख सकते हो बहुत अच्छा ये सिंपल हम केक बनाने जा रहे हैं। चॉकलेट फ्लेवर का है, आप कौन से भी फ्लेवर में ये डिज़ाइन बना सकते हो। तो यहाँ मैंने एक केक स्पॉन्ज लेके एक लेयर ली है और उसको सोक किया है और बाद में थोड़ी क्रीम डाल रही हूँ और वो स्प्रेड करना है पैलेट नाइफ की हेल्प से। यहाँ मैंने सनव्हिप की क्रीम ली है। बहुत अच्छी स्प्रेड करना है, बहुत ज़्यादा भी नहीं और कम भी नहीं, अपने हिसाब से। तो देख सकते हो एक लेयर मैंने कर दिया है क्रीम का। और चॉकलेट फ्लेवर का है इसलिए चॉकलेट सिरप और चोको चिप्स ऐड करने वाली हूँ। बहुत अच्छा ये टेस्ट में लगता है। इस प्रोसेस से ज़रूर ट्राई, सेम मेथड ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा लगता है टेस्ट में एक केक। तो देख सकते हो यहाँ मैंने जो चॉकलेट सिरप आता है मार्केट में वही यूज किया है। तो वो स्प्रेड करना है पैलेट नाइफ की हेल्प से और फिर से थोड़े चोको चिप्स भी डालने हैं। चोको चिप्स की, चोको चिप्स जो है वो बहुत अच्छा क्रंच लगता है चोको चिप्स का, तो बहुत टेस्टी भी लगता है केक। तो इससे केक की टेस्ट दुगुनी हो जाती है। तो देख सकते हो बहुत अच्छा हमारा केक बनने वाला है। चलो तो सेकेंड लेयर रखते हैं और फिर से सोकिंग वही प्रोसेस रिपीट कर, कर रहे हैं। तो यहाँ आप मेरे चैनल पे नए हो या पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हो तो चैनल को ज़रूर Subscribe कीजिएगा। अपने चैनल पे रोज़ ऐसे ही अलग-अलग वीडियो आते रहते हैं और नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा जब आप बेल आइकॉन प्रेस करेंगे तो। तो देख सकते हो सेकेंड लेयर भी मैंने वही प्रोसेस रिपीट की है। फिर से चॉकलेट सिरप और फिर से चोको चिप्स डाल रही हूँ। बहुत टेस्टी लगता है केक, इस प्रकार से बनाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। कोई एनिवर्सरी के लिए भी ये केक बना सकते हो। Valentine's Special Cake है, कोई किसी भी बर्थडे हो या कोई एनिवर्सरी हो या कोई फंक्शन हो, ये केक आप बना सकते हो घर पे आराम से।
तो फिर से हम सेकेंड लेयर थर्ड लेयर रखने वाले हैं और जो केक है उसको बहुत अच्छी फिनिशिंग करना है। जो क्रीम है वो अच्छी बीट हो जाए तो हमारे केक को बहुत अच्छी फिनिशिंग आ जाती है। तो देख सकते हो थर्ड और लास्ट लेयर मैंने रख दी है। फिर से सोक करना है और फिर से जो क्रीम है उसे अप्लाई करके बहुत अच्छा हमारा केक को फिनिशिंग देना है। तो ये केक जो है तो बहुत टेस्टी लगता है। तो फिर से मैंने क्रीम डाली है व्हिपिंग क्रीम और वो उससे केक को बहुत अच्छी फिनिशिंग देने वाली हूँ। तो फिनिशिंग देना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है हार्ट शेप के केक को लेकिन प्रैक्टिस हो जाए तो कोई भी डिफ़िकल्ट नहीं होता। प्रैक्टिस करने के बाद तो केक भी आ जाता है। तो यहाँ केक, पूरा केक जो है वो मैं क्रीम से कवर करने वाली हूँ। तो बहुत अच्छा ये केक बनने वाला है, बहुत टेस्टी भी लगता है। और मेरा एक चैनल है Dhanashri Cake's चैनल है, वो मराठी में है, वहाँ जाके भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वहाँ भी ऐसे ही अलग अलग केक आपको देखने को मिल जाएंगे। तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। तो जो केक है वो मैंने पूरा क्रीम से कवर किया है, पूरा फिनिशिंग भी दी है, बहुत अच्छा लगता है। यह प्लेन स्क्रैपर लिया है, प्लेन स्क्रैपर की हेल्प से बहुत अच्छी फिनिशिंग आ जाती है। और जो स्क्रैपर के ऊपर जो क्रीम आती है वो क्लीन करना है हर बार। इससे क्या होता है, जो एजेस है वो बहुत शार्प आते हैं और बहुत अच्छे दिखते हैं। तो यहाँ मैं जो कोम स्क्रैपर है वही भी यूज़ कर रही हूँ, उससे डिज़ाइन कर रही हूँ। उससे क्या होता है देख सकते हो, जो एक्स्ट्रा की क्रीम है वो भी निकल आती है। तो यहाँ मैंने न्यूट्रल जेल लिया है, रेड कलर मिक्स किया है न्यूट्रल जेल में, और हाफ केक पे जो न्यूट्रल जेल है वो स्प्रेड कर रही हूँ। ये पूरा हाफ केक जो है यानी आधा केक पे, केक के ऊपर हमें स्प्रेड करना है, डालना है पहले और फिर बाद में धीरे धीरे स्प्रेड करना है। यहाँ मैंने प्लास्टिक शीट ली है और धीरे धीरे वो जेल जो है वो स्प्रेड कर रही हूँ। तो देख सकते हो बहुत धीरे करना है ये प्रोसेस, बहुत धीरे धीरे करना है। आप पैलेट नाइफ की हेल्प से भी ये कर सकते हो, नहीं तो ऐसी प्लास्टिक शीट आती है वह उसे से भी कर सकते हो। तो पूरा केक जो है वो पूरा हाफ केक जो है वो न्यूट्रल जेल से कवर किया है। बहुत अच्छा ये केक बनने वाला है, बहुत इजी है। और फिर बाद में वही न्यूट्रल जेल से, वही पाइपिंग बैग से मैं ऐसा ड्रॉप दे रही हूँ। अपने केक का जो हाफ भाग बचा था या हाफ जो हिस्सा बचा था उसके ऊपर मैं ऐसा ड्रॉप दे रही हूँ।
और बाद में थोड़े बड़े बड़े दिए हैं और बाद में थोड़े छोटे और उससे भी थोड़े छोटे, ऐसे जो ड्रॉप्स है वो देना है या वो बूंद देना है छोटे छोटे। तो देख सकते हो बहुत अच्छा केक दिखता है। इजी है, बहुत इजी है बनाने में। ये neutral gel cake shop material में आराम से, केक मटेरियल शॉप में आराम से मिल जाएगा। तो यहाँ मैंने एन वन नोजल लेके जो फ्लावर्स है वो बनाए हैं वाइट कलर के। रेड एंड वाइट कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा दिखता भी है। तो यहाँ मैंने रोजेट्स बनाने, बना, बनाए हैं। बहुत अच्छे बनाना है रोजेट्स। क्रीम प्रॉपर फिनिशिंग हो जाए तो रोजेट्स भी बहुत अच्छे बन जाते हैं। और बाद में वही सेम नोज़ल से बॉर्डर भी बनाई है। बहुत अच्छा हमारा केक बन चुका है। और फिर बाद में ग्रीन कलर की क्रीम लेके मैंने लीव्स भी निकाले हैं या बनाए हैं हमारे जो फ्लावर्स है, रोजेट्स है उसको। तो देख सकते हो बहुत इजी और सिंपल हमारा केक ये बन चुका है। आपको पसंद आएगा तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो देख सकते हो केक बन चुका है और मराठी चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बहुत अच्छे नए वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।